हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करें एक बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है नई प्राथमिक उच्च प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में। पचास हजार पदों पर नई Primary Junior शिक्षक भर्ती के विज्ञापन को लेकर डिटेल में बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। बीएड के Primary से बाहर हो जाने के बाद में सिर्फ एक ही मौका बचा था और वो था जूनियर का, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो वैकेंसीज निकाली जाती हैं वो Primary और जूनियर के अंदर ही होती हैं। तो ऐसे में बीएड करने वाले अभ्यर्थी जब से Primary से बाहर हुए थे उसके बाद ज़्यादातर बीएड की मांग यही थी कि उनको जूनियर यानी कि सिक्स टू एट की वैकेंसी के अंदर बैठने का मौका दिया जाए, क्योंकि उन्होंने भी लाखों रुपए खर्च करके बीएड डिग्री ली थी, लेकिन आज वो रद्दी के भाव पड़ी हुई है। अब ऐसे में अगर बात की जाए पचास हज़ार पदों पर नई प्राथमिक और जूनियर शिक्षक भर्ती के लिए, जिसमें बीएड, बीटीसी और डीएलएड को दोनों को बराबर का मौका दिया गया है। और ये महत्वपूर्ण बात यह है कि इस बात को सरकार के माध्यम से समझा भी गया है, क्योंकि आमतौर पे जो अभ्यर्थियों की पीड़ा होती है, बेरोजगारों की परेशानी होती है, वो कहीं ना कहीं यहाँ पे सरकार तक नहीं पहुँच पाती है, उसका खामियाजा छात्रों को भुगतना पड़ता है। लेकिन ऐसे में पचास हजार से अधिक पदों पे अध्यापकों की भर्ती को लेकर यहाँ पे जो अनाउंसमेंट है वो कर दी गई है। साथ ही साथ बताया गया है कि पचास हजार से अधिक पदों पर सिर्फ Primary और जूनियर टीचर्स की जो भर्ती है वो देखने के लिए मिलेगी, जिसको लेकर यहाँ पे अनाउंसमेंट आप सभी के सामने है, जिसमें लिखा हुआ है कि डीएलएड योग्यताधारियों की बल्ले बल्ले होगी, क्योंकि डीएलएड करने वाले अभ्यर्थी दोनों में ही आवेदन कर सकते हैं, चाहे वो Primary के अंदर हो या फिर इसके अलावा जूनियर के अंदर, क्योंकि जो डीएलएड करेंगे ग्रेजुएशन के आधार पे उनको तो आवेदन करने का मौका मिलेगा ही। अब यहाँ पे जो बात की जा रही है वो चौथे चरण को लेकर है, लेकिन आप जानते हैं कि बिहार के अंदर तीसरे चरण की शिक्षक भर्ती भी चल रही है, जिसके आवेदन आप सभी 10 फरवरी 2024 से कर सकते हैं और 23 फरवरी 2024 तक का आपको समय मिलेगा। लेकिन इसके तुरंत बाद में चौथे चरण की शिक्षक भर्ती के विज्ञापन को लेकर भी जानकारी जारी कर दी गई है, जिसमें बताया गया है कि पचास हजार से अधिक पदों पर होगी नियुक्तियां। राज्य में चौथे चरण के लिए सिर्फ लेवल वन और लेवल टू की कक्षा के लिए पचास हजार अध्यापकों की बहाली देखने के लिए मिलेगी, जिसमें पचास हजार अध्यापकों की लेवल वन, वन टू फाइव, इसके अलावा सिक्स टू एट के अध्यापक होंगे। नीचे लिखा हुआ है कि अगर बात की जाए सिक्स टू एट के अलावा नाइन्थ और टेंथ और ट्वेल्थ को लेकर भी यहाँ पे पचास हजार से अधिक पदों पर भर्ती होगी और कुल मिलाकर एक लाख पदों पर ये भर्ती देखने के लिए मिलने वाली है।
यानी कि तीसरे चरण की भर्ती के तुरंत बाद बिहार में चौथे चरण की शिक्षक भर्ती होने जा रही है, जिसमें बीएड और बीटीसी के लिए पर्याप्त संख्या में बराबर बराबर सीटें निकाली जाएंगी, जिससे कि जो बीएड को लेकर Primary शिक्षक भर्ती में विवाद हुआ था वो अब आने वाले समय के लिए दोनों अभ्यर्थियों को बराबर का मौका मिल सके। हालांकि डीएलएड के पास एक एडवांटेज होगा कि वो दोनों में आवेदन करेंगे अगर ग्रेजुएशन के आधार पर उन्होंने डीएलएड किया हुआ है तो। तो ऐसे में बड़ी अनाउंसमेंट यहाँ पे बिहार सरकार के माध्यम से की गई है कि 50,000 पदों पर प्राथमिक और जूनियर शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। बाकी उससे पहले एक और विज्ञापन आप सभी के सामने आ चुका है, जिसके लिए आप लोग आवेदन कर सकते हैं। इसकी परीक्षा 7 मार्च से लेकर 17 मार्च के बीच में हो रही है। रियल ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। Thank you for watching this video.